हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने एग्जामिनेशन की प्रेपरेशन को अच्छे से कर रहे होंगे। साथियों, इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही important information regarding the HP TET commission 2022-23। हमारे पास कुछ अपडेट है गाइज कि जो टीजीटी कमीशन को लेकर कि क्या टीजीटी कमीशन जिसकी पॉसिबिलिटी 2022 में ना के बराबर है कि नहीं होगा इस बार, फिर भी एक उम्मीद की किरण देखने को मिल रही है। अभी न्यूज़ में हमने देखा था। उन सारी चीज़ों को, तमाम चीज़ों को कवर करने वाले हैं इस वीडियो में कि क्या न्यूज़ अपडेट आई है टीजीटी कमीशन के रिगार्डिंग। आज ही हमने न्यूज़ में देखा तो उसको आपके साथ शेयर करेंगे, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बताने वाले हैं। इसके अलावा हम HPSSC Hamirpur का क्या स्टैंड है टीजीटी वैकेंसी के ऊपर, वो हम आपको बताने वाले हैं, क्योंकि हमने पर्सनली HPSSC Hamirpur से बात की थी। इसके अलावा गवर्नमेंट का क्या स्टैंड है, आप जानते हैं कि इलेक्शन भी होने वाले हैं अभी नवंबर दिसंबर में, उससे पहले कोड ऑफ कंडक्ट लगने वाला है, तो गवर्नमेंट का क्या स्टैंड है वो भी आपको बताएंगे। और एजुकेशन डिपार्टमेंट स्टैंड गाइज़, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि जो शिक्षा विभाग है उनका क्या स्टैंड है इस पूरी वैकेंसी, पूरी रिक्रूटमेंट के बारे में, क्योंकि इसका पूरा प्रोसेस होता है, इसमें आयोग भी कवर होता है, गवर्नमेंट भी कवर होता है, एजुकेशन डिपार्टमेंट, ये तीनों चीज़ें भी कवर होती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ठीक है, हम आपकी पूरी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो साथियों हम आपको बताना चाहते हैं कि जो अभी वैकेंसीज आई है HPSSC Hamirpur ने जो वैकेंसीज निकाली थी, अभी जो अलग अलग डिपार्टमेंट ने निकाली थी, उसमें आपने देखा कि जो एलिमेंट्री एजुकेशन है, एलिमेंट्री एजुकेशन में मात्र सिर्फ डीएम की पोस्ट निकाली थी, ड्राइंग मास्टर की, बाकी नहीं निकाली थी। तो बहुत सारे साथी ऐसे थे जैसे हमें मैसेजेस कर रहे थे, कॉल कर रहे थे, पूछ रहे थे टीजीटी क्यों नहीं निकाली भाई, क्या इसमें आयोग की कोई गलती है। तो साथियों मैं बताना चाहूँगा, हमने HPSSC Hamirpur से कॉन्टैक्ट किया था पर्सनली, ठीक है, उनने हमें क्लियर बताया था कि टीजीटी की कोई भी वैकेंसी आयोग के पास नहीं है, यानी कि सरकार ने ना तो सरकार ने ना ही एजुकेशन डिपार्टमेंट ने कोई भी वैकेंसी के बारे में हमीरपुर के हमीरपुर आयोग के दिया है। यानी कुल मिलाकर आयोग के पास जो हमारा आयोग है जो कंडक्ट करता है टीजीटी कमीशन को, HPSSC Hamirpur, उनके पास टीजीटी की कोई भी वैकेंसी नहीं है, है ना। यानी कि कैबिनेट ने भी अप्रूव भी नहीं की है वैकेंसी। जो पीछे न्यूज़ आई थी कि भाई नॉन मेडिकल के एटी सेवन पोस्ट थे इस तरह के, वो भी जो है सिर्फ हवा में ही रह गए है, वो फाइल्स अभी भी प्रोसेस में लटकी हुई है। आयोग के पास कोई भी पोस्ट, अगर टीजीटी की कोई टीजीटी किसी भी जेबीटी कुछ भी अगर होता पोस्ट HPSSC के पास पेंडिंग होती तो वो हंड्रेड परसेंट निकलनी थी जो अभी बाकी निकली थी। चूँकि वो अभी है ही नहीं तो कहाँ से निकलेगी, अंडरस्टैंड ये समझ रहे हैं ना। तो HPSSC Hamirpur के पास अभी कोई नहीं है, ठीक है। अभी हम न्यूज़ की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं साथियों कि आज की न्यूज़ है ये, मुख्य सचिव ने विभागों से मांगी रिक्त पदों की रिपोर्ट। अब जो है प्रोसेस जो है इसका रिक्रूटमेंट को फिलअप करने का शुरू हो चुका है, ठीक है, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि जो ओल्ड वैकेंसीज है वो कमीशन के पास नहीं है। अब नए सिरे से जो अभी आपने देखा है कि बहुत सारे प्रमोशन हुई है टीजीटी से पीजीटी के लिए या प्रिंसिपल हेडमास्टर इत्यादि के लिए, तो वैकेंसीज हुई है। ऐसा नहीं है कि एजुकेशन डिपार्टमेंट स्कूल्स में वैकेंसी नहीं है, बहुत सारे स्कूल में वैकेंसीज है। तो अब नए सिरे से निकालेंगे, जैसे न्यूज़ पढ़ेंगे इसमें आपको अच्छी तरह समझ आएगा और मैं आपको समझाऊंगा भी कि क्यों आसार बन रहे, क्यों पॉसिबिलिटी बन रही है कि जो मेरा पर्सनल मानना है कि इक्कीस में जो है नोटिफिकेशन आ जाएगी टीजीटी कमीशन की, लेकिन होगा कमीशन 2022 में ही, ठीक है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, आप इस न्यूज़ को समझें। आज ये कहा है कि हिमाचल प्रदेश के मुख्य सचिव राम स्वरूप सिंह ने पाँच विभागों से रिक्त पदों की सूची मांगी है। इस तरह की रिपोर्ट पहले मुख्यमंत्री कार्यालय से मांगी गई थी। ढंग से समझिएगा साथियों, पहले ये कॉन्टैक्ट हुआ है। अगले सप्ताह तक संभावित मंत्रिमंडल की बैठक में रिक्त पदों पर निर्णय लिया जाएगा नए सिरे से, यानी कि जो भी वैकेंसीज है इन्हें जो मुख्य सचिव ने अलग अलग डिपार्टमेंट है, एजुकेशन डिपार्टमेंट से भी मांगी कितनी वैकेंसीज है, फिर कैबिनेट अप्रूव करेगी, फिर एजुकेशन डिपार्टमेंट के पास आएगा, ठीक है। तो उसके साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हैं निर्णय लिया जाएगा। मुख्य सचिव ने स्वास्थ्य, शिक्षा, ग्रामीण विकास, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग व महिला एवं बाल कल्याण विभाग से रिपोर्ट मांगी है। इन सभी डिपार्टमेंट में जितने भी है, इसमें पूछा गया है कितने पद रिक्त है, वो कब से नहीं भरे गए हैं। सरकारी विभाग में क्रियाशील पदों को लेकर सरकार ने पहले ही निर्णय लिया है, इन पदों को भर दिया जाएगा। ऐसे कई निर्णय पहले दो चूँकि मंत्रिमंडल की बैठकों में लिया जा चुका है, जैसे पहले भी हो गया था ना ये। अभी मंत्रिमंडल की बैठक तय नहीं हुई है कि कब होगी, जब होगी तो उसमें ये सारी चीज़ें होगी, लेकिन उससे पहले जो है मुख्य सचिव जो है ये क्या है, पूरी वैकेंसी का जो भी प्रोसेस है उनको पूरा डाटा लेना चाहते हैं और उसके बाद कैबिनेट में उसको पेश किया जाएगा और कैबिनेट की मंजूरी के बाद ही फिर से इसको प्रोसेस में लाया जाएगा। उससे पहले नई भर्तियों को लेकर सरकार प्रपोजल बनाएगी। यहाँ देखिए, सरकारी विभागों से इस पर चर्चा के बाद तय किया जाएगा कि इन पर आगे क्या करना है। स्वास्थ्य और शिक्षा विभाग दोनों सरकार के प्रमुख विभाग है और इन्हीं में ही खासकर से एजुकेशन डिपार्टमेंट में इस बार वैकेंसी ज़्यादा आने वाली है, जिसमें जिनमें काफ़ी ज़्यादा संख्या में पद रिक्त है। शनिवार शाम तक मुख्य सचिव को इसकी पूरी जानकारी पहुंच गई है। शनिवार शाम यानी कि आज संडे है, पिछले कल ही उनको पूरी इन्फॉर्मेशन पहुंच चुकी है कि कैसे क्यों वैकेंसीज को फिलअप करना है। अब दो तीन दिन में इस पर संबंधित विभागों के साथ साथ अलग बैठकें की जा सकती है। तो मतलब प्रोसेस इसका शुरू हो चुका है, ठीक है ना। तो अब क्या है, जैसे ये डाटा लेंगे, ठीक है, एजुकेशन डिपार्टमेंट सबसे पहले डाटा लेंगे। फॉर एग्जांपल भाई कि पाँच सौ वैकेंसीज है मान लो उदाहरण के लिए, ठीक है ना। अब इनको जो है ये जब कैबिनेट की मीटिंग हुई, कैबिनेट असेंबली की जो मीटिंग होगी, तो उसमें प्रपोजल रखेगी इतनी वैकेंसीज है। जैसे इनको मंजूरी मिलती है फिर ये डिपार्टमेंट के पास जाएगी, फिर से एजुकेशन डिपार्टमेंट के जाएगी फाइल की यहाँ कैबिनेट की मंजूरी मिलती है तो फिलअप हो। फिर जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है वो H P S S C Hamirpur को इसकी पूरी वैकेंसी की जो डाटा भेजेगा, उसके बाद जो है H P S S C Hamirpur ये एडवर्टाइजमेंट निकालेगा। लेकिन बहुत लेंथी प्रोसेस है गाइस, ऐसा नहीं है कि मतलब ये आ, कुछ ही दिनों के अंदर होगा, बट ऐसा है कि आसार है कि शायद इलेक्शन से पहले ही इसकी नोटिफिकेशन निकाल दे टीजीटी कमीशन की, और जो पेपर है उसकी तो पूरी हंड्रेड परसेंट चांस है कि वो तो दो हज़ार बाईस में ही होगा, ठीक है। तो अगर आपने अभी तक तैयारियाँ नहीं शुरू की है, ठीक है, तो तैयारियाँ शुरू कर लेगा इस, क्योंकि कमीशन कभी भी हो सकता है। बाईस में तो कमीशन होगा ही होगा, जो अब आसार बन रहे। आज तक क्यों नहीं होना, आप समझिएगा इस कन्फ्यूज़ क्यों हो रहे हैं आप। मैं आपको क्लियर बता दूँ, जैसे हमने बात भी की है H P S C Hamirpur से, आयोग का कहना बिल्कुल साफ है कि उनके पास कोई वैकेंसीज ही नहीं है।
समझ रहे हैं ना, जब उनके पास कोई सीट्स ही नहीं दी है सरकार ने तो वो निकालेगा कैसे। अब जो नया प्रोसेस है इसमें क्लियर बताया गया कि अब नई सिरे से शुरू हो रही है। एजुकेशन डिपार्टमेंट में बहुत सारी पोस्टें हैं, खाली है। अब जैसे डाटा देगा एजुकेशन विभाग देगा इनके पास डाटा, ये प्रपोज करेंगे कैबिनेट के पास, जैसे ही मंजूरी मिलेगी उसके बाद वो एजुकेशन डिपार्टमेंट में फिर से भेजेगा अप्रूव करने के बाद, और वो फिर आयोग को भेजेगा, है ना। तो ये है कुल मिलाकर इन्फॉर्मेशन, ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है गाइज। मुझे पूरा यकीन है कि इलेक्शन से पहले कहीं ना कहीं तो मतलब ये प्रोसेस तो शुरू हो चुका है। अगर इलेक्शन के पहले नहीं भी निकालेंगे बाईस में ज़रूर निकलेगा कमीशन, ठीक है। जैसे हमें भी लग रहा था और बहुत सारे साथी भी बता रहे हैं कि चौबीस में होगा कमीशन, लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि चौबीस तक रहेगा, बाईस में कमीशन होके ही रहेगा, ठीक है। ये हम आपको ऑथेंटिक और बिल्कुल जो भी बिल्कुल विश्वसनीय चीज़ें हैं वो ही हमने आपको बताई। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी। इसी तरह की वीडियो के लिए और भी जो टीजीटी कमीशन या टेट से रिगार्डिंग वीडियो होती है, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है, वो हम अपनी इस यूट्यूब चैनल पे लाते रहते हैं, है ना। तो अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करने के साथ साथ आपको क्या लगता है तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें कि टीजीटी कमीशन कब होगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद।